मेरे पीछे हैं दुनिया की सबसे महेंगी कार्स मजाक नहीं, हमने पूरे 250 मिलियन डॉलर की कार्स को इकठा किया है और इनमें से एक कार तो पूरे 100 मिलियन डॉलर की भी है और हम इन्हें एक्स्प्लोड करने वाले हैं तैराने वाले हैं, चलाने वाले हैं यहां तक की उडाने भी वाले हैं ताकि आपको पता चल सके कि ये सब इतनी महेंगी क्यों है और शुरू करते हैं इस एक डॉलर की कार से जो पूरी तरह एक कबाड है आप इसे एक डॉलर में क्यों बेच रहे हैं? और मैं बिना मतलब इस पे खर्चा नहीं कर सकता अगर आप ये डॉलर लेते हैं तो डील फाइनल ये बात तो जाहर है कि एक कबाड का टुकड़ा है पर अगर इस पे बीस हजार खर्चा करते हैं तो ये चल भी सकती है ठीक है तो लो इसे चला कर देखते हैं सोचा नहीं था ये चल पड़ेगी आखीर ये चल कैसे रही है? धूए की गंद आ रही है ये तो ग्रेजी है ठीक है तो वो थी हमारी वन डॉलर कार शुकर क्ले उसमे मैं नहीं था एक लाक डॉलर वाली कार को लाया जाए जो अपने आप ही चलती है मजाक नहीं कर रहा, अभी इस कार में कोई भी नहीं है और ये चल रही है, चलो देखें एक लाख में क्या मिला है इस कार में तो बहुत जगा है इस कार में मेरे सारे बच्चे भी फिट हो सकते है तुम्हारे बच्चे भी है? हाँ वो सभी चलो अब इसे चला के देखें टेसला को खरीदने की असली वज़ा ये है कि अपने आप चल सकती है ठीक है, अब मैं इसे नहीं चला रहा हूँ ओ, ये अपने आप मुड़ रही है ये क्या ये सच में अपने आप ही चल रही है मैं अक्सिलरेटर और स्टियरिंग को छू भी नहीं रहा जी में तुम्हारा मतलब कि हम ड्राइब करते हुए सो भी सकते हैं नहीं वैसा मत करना अब देखते हैं ये कितनी तेज दोड़ती है इस ते तो पीछे ही धकेल दिया ये दरावना था ये तो बस शुरवात ही है आग एक ऐसी भी कार है जो एक लेन में बदलकर हवा में उड़ती भी है लेकिन अभी उखला वो को देखो ठुक नहीं वाला था इस पर तो चाबी भी लगी है किसी ने से चुड़ा है नहीं ठीक है और ये हम चले ओ इसकी आवाज ओ माई गॉड इसकी स्पीड तो देखो हेई ये बहुत पावफुल है ओ माई गॉड ये कार तो कमाल की है मैं बस एक्सेलरेटर कुछ हो रहा हूँ और ये उड़ रही है मैंने इतनी तेस कार अब तक नहीं चलाए अगर आप कुछ कमाल का खरीदना चाहते हैं तो यही वो कार है और अब हम आ गए हैं तीन लाख डॉलर वाली कार के पास और ये इस प्लैनेट की सबसे सुरक्षित कार मानी जाती है ये तो एक टैंक है यार क्या ही एक मिलिटरी ग्रेट कार है ये कितनी उची है तुम अभी अभी एक लैंबॉर्गुनी में बैठे थे बलकुल सही कहा चलो देखते हैं ये इतनी सुरक्षित कैसे है सबसे पहली बात ये बुलेट प्रूफ विंडोज जो की इतनी मोटी है इस कार में एक एक एक्स्प्लोजिफ प्रूफ आर्मर भी लगा है जिसकी हम आगे जांच भी करने वाले है काल तुम बटन्स दबाना चाहोगे मैं तड़ प्राओ तुमें स्मोक स्क्रीन बटन दबाना है ये तो कमाल का है यहाँ एक असली स्मोक स्क्रीन है लेकिन इन सभी फीचर्स की बजह से ये कार सुरक्षित नहीं बनती है ये सुरक्षित बनती है इसकी इस एक्स्प्लोजिफ प्रूफ फ्रेम की बजह से और हम इसे टेस्ट करने वाले पहले लोग होंगे और इससे पहले कि हम इस तीन लाख डॉलर वाली कार को उड़ाए चलो उड़ाते हैं एक नॉर्मल कार को और देखते हैं कि पैसेंजर्स बचपाते हैं या नहीं वो सिर्फ जली ही नहीं पर मैनिकिन्स कार से बाहर उड़ गये हमनों उसका संद्रूफ भी उड़ा दिया वो धमागे को बिल्कुल नहीं सहपाई इस कार को उड़ाने से पहले मैं फीस्टिबल्स अंदर रग देता हूँ मेरे चॉकलेट्स को बचा लेना माना कि ये कार एक्स्प्लोजन प्रूफ है पर अब तक इसे टेस्ट नहीं किया गया है देखते हैं कि वो मैनिकिन्स और सबसे जरूरी वो फीस्टिबल्स बचपाते हैं या नहीं तरी, दू, वान स्कार को उस ब्लास्ट के बाद बस कुछ ही स्क्रैचेज आये है विंडो में एक डेंड भी आया है एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, फीस्टिबल्स कहा है, चैंडलर, रास्ते सहटो, चैंडलर, ये फीस्टिबल्स बच गए अगर आपको बॉम से बचने के लिए कार चाहिए, तो मैं चाहूंगा आप इसे ही खड़ी दे पर क्योंकि हम किसी जंग पर नहीं जा रहे हैं, और दो लाख डॉलर एड करके, हम ले सकते हैं ये पाच लाख डॉलर वाली बोट का समीन पर ये एक आमकार जैसी ही लगती है, कोई भी फरक नहीं बता पाएगा काम तो कर रही है, देखते हैं क्या होता है, हम पानी में कार चला रहे हैं, इसे बीब सुनने तक दबाई रखो, ये रही बीब, अब इसे आम कार की तरह चला सकते हो, लेकिन पानी पर, दिया ध्यान से ये तो सच में कमाल है यार ये, बस पान सेकेंट पहले ये सिर्फ एक कार थी मैं भी उनके साथ जा सकता था, पर मुझे कार और बोट दोनों से ड़ लगता है तो ये हुई ना बात बोट, बोट, बोट ठीक है, काल, काल, काल उन्हें मुझे इसे नहीं चलाने देना चाहिए था नेई पता ही आ गया रूल नमबर वान, हमेशा क्रिस से बहुत ज्यादा दूर रहना हम सैजल में ड्राइब कर रहे हैं वो पानी में डोनस बना रहे हैं, इसे तो भवर बन जाएगा मैं इसे अभी पाथ सेकंड पहले मिला हूँ, हम रेस करने वाले हैं वो तो बहुत तेज है, कोशिश भी नहीं कर रहा चलो भी और तेज हम उसे हरा रहे हैं फोस्तो हो गया विश्वास नहीं होता, हमने उसे हरा दिया ये काल सच में बहुत तेज है चलो जीत का जशन फीस्टिबल्स बार खा कर मनाते हैं ये लोग कुछ फीस्टिबल्स मुझे मिल गया फीस्टिबल्स दुनिया के नंबर वन चॉकलेट्स हैं अगर आपने नहीं खाए, तो ट्राइ कीजिए सच में हम तीनों समंदर पर कार्स चला रहे हैं ये बात बहुत ही कमाल की है जेमी मुझे तो इससे प्यार ही हो गया है और कमाल ये भी है कि ये इस वीडियो की शुरुवात ही है अगली जो कार है, वो हवा में उड़ सकती है और क्योंकि मुझे उचाई से डर है, मैंने काल और नोलन को इसमें भीज दिया डूड ये क्या हो रहा है ये कार सिर्फ रोड पर ही नहीं चलती है बलकि इसके विंग्स भी है, जो इसे आसमान में पूरे आठ हजार फीट उपर उड़ा सकते है उस कार में प्रोपेलर भी लगे हुए है तुम यही रुक के इसे उड़ता देखो, मैं उस प्लेन से उसका पीछा करता हूँ मुझे यकीर नहीं है कि ये सच में उड़ने वाली है ये टेक आफ कर रही है, उसके पई ये जमीन पर भी नहीं है अब आगे है एक मिलियन डॉलर वाली कार, लेकिन मैं सिर्फ एक ही नहीं लाया आप सोच रहे होंगे कि एक मिलियन डॉलर वाली बहुत सारी कार्स है और ताकि मैं आपकी फेवरेट कार ला सकू, मैंने एक मिलियन डॉलर वाली दस कूल कार्स मंगवाई है और हमेशा की ही तरह हमने एक पूरा रेस ट्रैक भी रेंट किया है और मैंने मेरे दोस्तों को उनकी फेवरेट कार भी चुनने दी मैं तुम्हारे साथ राइड करूँगा, तुम ही चुनो यह कितनी खूबसूरत है न, क्या मैं इसमें फेट हो जाऊँगा ठीके मैं चलाते हुए टेक्स नहीं करूँगा यह प्राइविट प्रापर्टी है, यहां यह लीगल है इह ने यह मरेंगे, नजर मतवगाओ, लगता है कि मैं नसका कार में हुँň है जैसे कि हैं फासं फ्यूरियस में है। बहुत ही महँऎगी और शोर करने वाली कार चलाना, बहुत ही मर्दाना सा लग रहा है वो भी प्राइवेट रेस ट्राक पर एक प्राइवेट रेस ट्राक पर एक मन मुझे टेक्स करना है नहीं, मसा कर रहा हूँ मैं इसे ठोक दूँगा प्लीज नहीं ओ माई गॉड, हम मिलियन डॉलर्स वाली कार में डोनट्स कर रहे हैं जब तक गैंग ट्राक पर मजे कर रही है मैं आपको अगली कार दिखाता हूँ ये है दो मिलियन डॉलर वाली लिमिटेड एडिशिन हाइड्रोजन कार मजाख नहीं, ये कार पूरी तरह हाइड्रोजन पर चलती है और ये एक्सास्ट करते वक्त पीने वाला पानी छोड़ती है पर ये कार अभी भी डेवलाप हो रही है इसलिए ये एक प्रोटोटाइप है मैंने आज तक किसी कार में बैटने के लिए इतनी मेहनत नहीं की ठीक है, देखते हैं ये बंद कैसे होता है सूपर कार के लिए ये डोर बहुती स्लो है अब हम रोड पर जाने वाले हैं और ये बहुत ही बड़ी बात है क्योंकि ये कार कभी भी रोड पर नहीं चली है ओ, ये बैटने से पहले बताना था उन्होंने इस कार को एक एक्सपरिमेंट के लिए बनाया है तो इसे रोड पर चलाना थोड़ा घातक है जड़ा उस औरत को तो देखो वो औरत हमारी कार को रेकॉर्ड कर रही है और इसे चलाते हुए मैं आपको बताता हूँ सैमसंग गैलक्सी Z Flip 5 फोन के बारे में और हम इसमें एक साथ दो आप्स चला सकते हैं दिखाओ इन्हें मैं दिखाता हूँ यहां नीचे की साइड में मैं यहां देख रहा हूँ गूगल और उपर मैं देख रहा हूँ मिस्टर बीस्ट का वीडियो ओ माइ गॉड़ सच में यह बहुत तेज है भले ही ये कार हाइडोजन पर चलती है फिर भी इसकी रेंज लगभग 1600 किलोमीटर की है और इसकी टॉप स्पीड है पूरे 355 किलोमीटर पर आवर और इस फोन की एक और खासियत है कि यह रेकॉड कर सकता है 4K 60fps में हम फोल्ड करके भी रेकॉड कर सकते हैं इन फाक्ट अभी इस चैनल का ओफिशल ब्लॉक कैमरा सैमसंग गैलेक्सी S23 ही है इस इंजिन की आवाज तो सुनो क्या क्या बढ़िया आवाज है इसे बंद करने के बाद भी यहाँ पर एक फ्रंट फेसिंग कैमेरा दिख रहा है यह फ्लिप फाइव सैमसंग का अब तक का सबसे इनुवेटिफ फोन है इसे लेने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाकर क्लिक करें अभी करो मेरी अगल बगल में बहुत सारी कार्स है मेरी दो मिलियन वाली कार से दूर हो जाओ अगली कार के पास जाते हैं वहां रेस ट्रैक पर हमारी अब तक की सबसे अनोखी और पावरफुल कार है यह दस मिलियन डॉलर वाली कॉनेग्जेक वेडर अब तक की इकलौती ऐसी कार है तो यह दुनिया की सबसे तेज प्रोडक्शन कार है और इसके पेंट में असली वाले हीरों का चूरा है और इंशॉरंस कमपनीज इसे सिर्फ इसके मालिक को ही चलाने देती है मैंने पूरी जिंदगी में इससे बढ़िया डोर नहीं देखा तुम पागल हो, चलो चले इसके चलो चलते हैं, एक आदमी डर के रोने भी लगा था सच में? हाँ, मैंने उसे बहुत डरा दिया मैं अपना सिर्फ पीछे ही रखूँगा ताकि चक्कर ना आ जाए यह इतनी तेज कैसे है मैंने कभी भी तेज से एक सकेंड यह कार दुनिया की तेज कारों में से इसलिए है क्योंकि इसके अंदर ट्विन टर्बो चार्ज वी एट इंजिन लगा है और क्योंकि इसकी पूरी फ्रेम एर कोर कार्बन फाइबर से बनी है इसका वजन एक लैंबॉरगिनी से पूरे 226 केजी कम है यह बिलकुल एक रोलर कोस्टर जैसा है दिल जोरों से धड़क रहा है यह बहुत ही कमाल का था ठैंक यू सर चलो चलके जे लेनो से मिलते हैं और देखते हैं कि 20 मिलियन वाली कार कैसी लगती है चीक है जे लेनो पिछले 20 सालों से देट नाइट शो के स्टार रहे है और आज यह दुनिया के एक बढ़िया कार कलेक्शन के मालिक है जिसमें यह 20 मिलियन डॉलर वाली मेकलेरेन F1 भी है क्या वो सिर्फ आपकी इसेरे से खुलता है यह हाई टेक है चोरो कोशिश भी मत करना और यह इतनी अनमोल क्यों है इसमें V12 इंजिन है कार्बन फाइबर है यह बहुत ही हलकी है और इसकी टॉप स्पीड 388 किलो मिटर्स पर आर है जो की बहुत ही तेज है एक नॉन टबो चार्ज, नॉन सूपर चार्ज कार के लिए तुमें एक कमाल की चीज दिखाता हूँ तुम देख सकते हो उसमें तीन सीट्स हैं और कार का वजन है 1043 किलो सबसे मॉडन कार भी 1800 की होती है यह नोलन की मॉम से बिलकुल मिलती चुलती है बिलकुल सही कहा असल मैं इसे नोलन की मॉम को ही देखकर और समझ कर बनाया गया है तुम इसकी सवारी करना चाहते हो? पेशक, मैं इस मिडल सीट में कभी फिट नहीं आऊँगा बहुत अंकमफिटबल है इतने भी बुरी नहीं है यह तो बहुत कमफिटबल लग रही है अजीब है पर तीन सीट कमफिटबल लग रही है यह बहुत है इंट्रेस्टिंग है आप तो और पर वील यहाँ पर होता है या अगर हम इंग्लेंड में होते हैं तो स्टेरिंग वील यहीं पर होता सही कहा, तुम अभी इंग्लेंड में हो और तुम अमेरिका में आपके पास ये कब से हैं? तुम कब पैदा हुए थे? 1998 मेरे पास ये ठीक तभी से है मेरे जनम लेते ही आपने ये कार सेलिबरेट करने के लिए खरी दी सही का, और ये बात भी जान लो, मैं तुम्हारा डैड हूँ इंट्रस्टिंग, आपने इसे कितने में खरीदा था? मैंने इसे आठ लाग डॉलर में खरीदा था मैंने इसे खरीदा और लोगों ने का तुम्हें कभी इतनी कीमत नहीं मिलेगी पर फिर इसके किमत ज्यादा और ज्यादा बढ़ती गई और अब ये 20 मिलियन डॉलर की है, ये बहुत कमाल की बात है मतलब इस कार ने आपको हर एक साल एक मिलियन डॉलर कमा कर दिया है हाँ, शायद हम वैसा कह सकते हैं काल, तुम्हीं ये कार कैसी लगी? क्या कार है? तो तुम्हें खरीदने से कौन रोक रहा है? 19.9 मिलियन डॉलर्स क्या कभी आपका एक्सिडेंट हुआ है? हाँ, कई बार हुआ है मैं इसमें घुमाने के लिए बहुत बहुत शुक्री है बहुत मजा आया अगली दो कार्स इतनी महंगी हैं कि इन्हें हर वक्त म्यूजियम में बंद रखा जाता है और दोनों की कीमत पूरे 80 मिलियन डॉलर्स है और जैसे तैसे हमने म्यूजियम को मना कर इन कार्स को पाही लिया और इस जगह ये वीडियो और कमाल का होने वाला है इस कार को शुरू किया जाए ये कार है 30 मिलियन और ये वाली 50 मिलियन जूट नहीं कहूंगा मुझे 50 मिलियन वाली ज्यादा पसंद आई तो मैं 50 मिलियन डॉलर वाली कार में बैठा डोनट मीडिया के साथ और चैनलर 30 मिलियन डॉलर वाली कार में बैठ गया कार लेजंड बो बॉक्मिन के साथ तुम तयार हो? क्या तुम तयार हो? मैं तयार हूँ चलो शुरू करते हैं जिस कार में चैनलर बैठा है वो इसलिए इतनी महेंगी है क्योंकि उसे एक गिफ्ट के तौर पर फरारी के फाउंडर द्वारा फोर्ड के फाउंडर के लिए बनाया गया था और ये इतिहास की एकलौती ऐसी फरारी की कार है ओ, इस ब्रेकर को देखकर डेंट न आ जाए जब तक हम एक 50 मिलियन डॉलर्स वाली कार नहीं चलाते तब तक नहीं समझा था कि रोड्स कितने खराब हैं हम जस कार में बैठे हैं वो अब तक की सबसे महंगी जैगवार कार है लेजिंडरी आक्टर स्टीव मक्वीन इसे हर रोज चलाते थे और उन्हें स्पीडिंग के लिए इतने चलान मिले थे कि उनका लाइसेंस भी सस्पेंड हो चुका था मैं हरे गड़े पर नजर रख रहा हूँ और क्योंकि एक कार जितनी महंगी है हमारे साथ पुलीस एसकॉट है ताकि कोई भी इनकार झाल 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 झाल